मेरी niyog वाली वीडियो में आप सभी लोगों के विभिन्न प्रकार के कमेंट आए। कुछ लोगों ने इस वीडियो के लिए मुझे सराहा भी और कुछ लोगों ने भरसक गालियां दी। कुछ लोगों ने यह भी कहा कि मैं हमेशा हिंदू धर्म के बारे में बुरा बुरा बोलता हूं, तो कुछ लोगों ने यह भी कहा कि niyog जैसी प्रथाएं जो हमारे समाज में व्यापक थीं, आपने उसके बारे में हमें रूबरू कराया, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। लेकिन कुछ लोगों ने ऐसे ऐसे कमेंट्स और ऐसे ऐसे तर्क दिए जिसके बारे में मैं आप लोगों से शेयर भी नहीं कर सकता। देखिए, किसी भी शंका को दूर करने के विभिन्न मार्ग होते हैं। आप अपनी शंका को किस मार्ग से दूर करना चाहते हैं यह आप पर डिपेंड करता है। कुछ लोग तो यह भी कहते हैं कि जो ज्ञान उनके पास है वही अंतिम ज्ञान है, जबकि वास्तविक जीवन में ऐसा कुछ भी नहीं है। जो लोग यह कहते हैं कि niyog जैसी प्रथाएं केवल हिंदू धर्म को बदनाम करने के लिए हैं, यह सरासर गलत है, क्योंकि ये सभी प्रथाएं न केवल हिंदू धर्म में थी बल्कि और सभी धर्मों में भी समय समय पर विद्यमान रही हैं। वैसे niyog जैसी प्रथाएं समाज के लिए घातक नहीं हैं, बल्कि समाज को एक रूप में, एक डोर में बांधने की कला सिखाती हैं। आप इस वीडियो के बारे में क्या सोचते हैं, आपकी क्या क्या शंकाएं हैं, इस वीडियो को पूरा देखने के बाद आपकी सभी शंकाएं और आपके सभी प्रश्न दूर हो जाएंगे। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा। वीडियो शुरू करने से पहले एक बार niyog का अर्थ समझ लेते हैं। वेदों और शास्त्रों में पति द्वारा संतान उत्पन्न न होने पर या पति की अकाल मृत्यु की अवस्था में ऐसा नियमबद्ध उपाय है जिसके अनुसार स्त्री अपने देवर अथवा समगोत्री से गर्भाधान करा सकती है। यदि पति जीवित है तो वह व्यक्ति स्त्री के पति की इच्छा से केवल एक ही और विशेष परिस्थिति में दो संतान उत्पन्न कर सकता है। niyog विधि संतान प्राप्ति का ऐसा तरीका है जिसका वर्णन कई भारतीय धर्म ग्रंथों में मिलता है। महाभारत में धृतराष्ट्र, पांडु और विदुर niyog विधि से पैदा हुए थे। इनके जन्म की niyog विधि में नियोक्ता पुरुष स्वयं ऋषि वेदव्यास थे। जन्म के समय से ही पांडु क्षय रोग से पीड़ित थे और स्वयं भी संतान पैदा करने में असमर्थ थे। इस कारण पांचों पांडवों का जन्म भी niyog विधि से ही हुआ था। वैसे महाभारत के कई सीरियल्स में इसे दिखाया भी गया है, जिसमें इसी विधि के द्वारा पांडु राजा की स्त्री kunti और माद्री देवताओं का आह्वान करके अपने पुत्रों को जन्म दिया था। यह भी एक प्रकार की niyog विधि ही थी। मनुस्मृति के अनुसार पति अगर संतान उत्पन्न करने में असमर्थ है तो कोई स्त्री पति की इच्छा से किसी योग्य पुरुष से niyog द्वारा संतान प्राप्त कर सकती है। इसमें मुख्य शर्त यह है कि वह व्यक्ति योग्य और सम्माननीय होना चाहिए। अगर पति की अकाल मृत्यु हो गई है तब भी पत्नी संतान प्राप्ति के लिए अपने समकक्ष पुरुष से गर्भ धारण कर सकती है।
Niyog विधि संचालित रूप से चल सके, इसके लिए niyog विधि के कई नियम हैं। niyog का पहला और अनिवार्य नियम यह है कि कोई भी महिला इस प्रथा का पालन केवल संतान प्राप्ति के लिए करेगी, ना कि आनंद की प्राप्ति के लिए। दूसरा, niyog में शरीर पर घी का लेप लगाया जाता है ताकि पत्नी और नियुक्त पुरुष के मन में वासना जागृत ना हो सके। तीसरा, इस प्रथा का दुरुपयोग ना हो, इसलिए पुरुष अपने जीवन काल में केवल 3 बार niyog का पालन कर सकता है। चौथा, नियुक्त पुरुष केवल धर्म के पालन के लिए इस प्रथा को निभाएगा। उसका उद्देश्य केवल इतना होगा कि वह उस महिला को संतान प्राप्ति में सहयोग कर सकता है। यहाँ इस बात का आशय मानसिक पवित्रता से है। महिला भी केवल संतान प्राप्ति के लिए ही इस विधि को अपना सकती है, अन्यथा दोनों पाप के भागीदार हैं। पांचवा, इस प्रथा से जिस बच्चे का जन्म होगा उसे वैध माना जाएगा। वह बच्चा कानूनी रूप से पति पत्नी का बच्चा होगा, ना कि नियुक्त व्यक्ति का। छठा, नियुक्त पुरुष उस बच्चे के पिता होने का अधिकार नहीं मांग सकता। साथ ही उसे भविष्य में बच्चे से कोई रिश्ता रखने का अधिकार नहीं होगा। वैसे niyog शास्त्रों में पति द्वारा संतान उत्पन्न न होने पर ही किया जाता है। यदि पति जीवित है तो वह व्यक्ति स्त्री के पति की इच्छा से केवल एक ही और विशेष परिस्थिति में 2 संतान उत्पन्न कर सकता है। यदि व्यक्ति इसके विपरीत कोई आचरण करता है तो वह राजदंड का भागी होगा। हिंदू प्रथा के अनुसार नियुक्त पुरुष सम्मानित व्यक्ति होना चाहिए। महाभारत में वेदव्यास ने विचित्रवीर्य व चित्रांगद के मर जाने के पश्चात अपने भाइयों की स्त्रियों से niyog करके अंबिका से धृतराष्ट्र और अंबालिका से पांडु और दासी से विदुर की उत्पत्ति की थी। अब इस बात पर कई लोगों के विभिन्न प्रकार के तर्क हो सकते हैं। हो सकता है लोग मेरी इस बात से सहमत ना हो। मैं जानता हूं कि आप सहमत नहीं होंगे, इसलिए आपके सभी शंकाओं का समाधान मैं एक एक करके बताता हूं। शंका नंबर 1, क्या niyog करना धर्म है? जिस किसी भी आस्तिक व्यक्ति ने वैदिक सिद्धांतों का व्यापक अध्ययन किया है वह कर्म को 3 प्रकार का मानता है। पहला धर्म, दूसरा अधर्म, तीसरा आपधर्म। धर्म वह सब कर्म जिनके करने से पुण्य और जिनके ना करने से पाप होता है, जैसे संध्या करना, सुपात्र को दान देना, वाणी से सत्य, प्रिय और मीठा बोलना, सुख दुख और हानि लाभ में समान रहना धर्म कहलाता है। दूसरा अधर्म उन कर्मों का नाम है जिनके करने से पाप और जिनके ना करने से पुण्य होता है, जैसे शराब पीना, जुआ खेलना, चोरी डकैती करना, ठगना, गाली देना, अपमान करना, निरपराध को दंड देना आदि सब अधर्म है। आप धर्म वे सभी कर्म जिनको सामान्य स्थिति में करना अच्छा नहीं कहा जाता, परंतु जिनको आपदा अथवा संकट में करना पाप कर्म नहीं कहा जाता, जैसे शल्य चिकित्सा द्वारा प्राण रक्षा के लिए मनुष्य के शरीर पर चाकू चलाना, देश की सीमा पर शत्रु के प्राणों का हरण करना, जंगल में नरभक्षी शेर का शिकार करना, सुनसान द्वीप पर प्राण रक्षा के लिए मांस आदि ग्रहण करना, ये सभी आपधर्म है। यानी जो परिस्थिति के अनुसार आदमी के लिए आवश्यक हैं वह अधर्म नहीं है। जैसे कि विवाह धर्म का अंग है, व्यभिचार अधर्म का अंग है, ठीक वैसे ही niyog आपधर्म का अंग है, क्योंकि इसे विशेष परिस्थिति में किया जाता है, इसलिए यह अधर्म नहीं है, आपधर्म है, जिसे धर्म की श्रेणी में भी रखा जा सकता है। शंका नंबर 2, niyog का मूल उद्देश्य क्या है? यदि आपसे पूछा जाए कि आप रोटी, चावल, दाल, सब्जी, दूध, दही कब खाते हैं, तो आप कहेंगे प्रतिदिन। अब यदि आपसे पूछा जाए कि कुनैन आप कब खाते हैं, तो आप कहेंगे कि केवल मलेरिया में। क्या कड़वी कुनैन भी खाने की चीज है? परंतु मलेरिया में हम ना खाने वाली वस्तु को भी खाते हैं ताकि हमारी जान बच जाए। जैसे रोटी, चावल आदि सामान्य जीवन का अंग है, ठीक इसी तरह विवाह भी सामान्य जीवन का अंग है। जैसे ना खाने वाली कुनैन भी आपत्ति में खाना उचित है, इसी तरह सामान्य जीवन का अंग ना होते हुए भी आपत्ति काल में niyog जैसी प्रथाएं सही हैं। बहुत से लोगों ने niyog को अनैतिक कहा और इसकी निंदा की, परंतु किसी ने भी इस बात पर ध्यान नहीं दिया कि niyog मूलतः समाज व्यवस्था का संतुलन रखने और व्यभिचार से बचाने के लिए ही एक आपधर्म है। जैसे स्वस्थ व्यक्ति को दवा की जरूरत नहीं है, वैसे ही सामान्य रूप से संतान उत्पन्न होने पर भी niyog की आवश्यकता नहीं है। जैसे कुछ परिस्थितियों में दवा के बिना शरीर मर जाता है या स्थायी रूप से विकृत अक्षम हो जाता है, वैसे ही बिना niyog के व्यभिचार से समाज विकृत हो जाता है। जैसे चिकित्सा के कुछ नियम हैं, ठीक वैसे ही niyog के भी नियम हैं, जिन्हें मैं पहले ही वीडियो में आपको बता चुका हूं। शंका नंबर 3, niyog और व्यभिचार में क्या अंतर है? कुछ लोग तो यह भी कहते हैं कि niyog ही व्यभिचार है। जैसे बिना विवाहितों का व्यभिचार होता है, वैसे बिना नियुक्तों का व्यभिचार कहलाता है। यानी niyog में यदि कोई पुरुष नियुक्त नहीं किया गया है और फिर भी वो niyog जैसी प्रक्रिया करता है तो वह व्यभिचार है। इससे यह बात साफ होती है कि जिस प्रकार नियम से विवाह होने पर वह व्यभिचार नहीं कहलाता, ठीक उसी प्रकार नियम पूर्वक niyog होने से वह व्यभिचार नहीं कहलाएगा। फिर भी बहुत से लोग आलोचना करते हुए कहते हैं कि व्यभिचार और niyog एक समान है, दोनों में कोई अंतर नहीं है, इसलिए niyog भी पाप और अधर्म है। जैसे अपराधी किसी को चाकू से घायल करता है या कोई भी अंग काटता है तो वह अपराध है, क्योंकि उसमें कोई नियम और विधि नहीं है।
परंतु जब एक शल्य चिकित्सक किसी रोगी का कोई अंग चाकू से काटता है तो वह नियम से करता है। भले ही वह चाकू से रोगी को चोट पहुंचा रहा है, परंतु वह चाकू का प्रयोग नियम और चिकित्सा विधि के अनुसार रोगी के हित के लिए कर रहा है। इसी प्रकार व्यभिचार और वेश्यागमन का कोई नियम नहीं है और समाज के लिए हानिकारक है, परंतु niyog विधि तो नियमों से बंधी हुई है, इसीलिए यह समाज के लिए हितकारी है। शंका नंबर 4, क्या प्राचीन काल में niyog का प्रयोग होता था? तो इसका उत्तर है निसंदेह होता था। महाभारत, पुराण, मनुस्मृति में niyog के प्रमाण भरे पड़े हैं। शंका नंबर 5, क्या आधुनिक समाज में niyog का व्यवहारिक प्रयोग होता है? निसंदेह होता है। आजकल niyog को sperm donner अर्थात वीर्यदान कहा जाता है। यह मुख्य रूप से उन दंपतियों द्वारा प्रयोग किया जाता है जिनमें पुरुष संतान उत्पन्न करने में असक्षम होता है। चिकित्सकों द्वारा उत्तम कोटि का वीर्य महिला के शरीर में स्थापित किया जाता है जिससे उसे संतान हो जाए। मुख्य रूप से भाव वही है, केवल माध्यम अलग है। niyog के मुख्य प्रयोजन को समझे बिना व्यर्थ के आक्षेप करना मूर्खता है। अब भी अगर कोई इसी प्रकार से अनर्गल प्रलाप करना चाहता है तो वह सबसे बड़ा मूर्ख है। कुछ अज्ञानी लोग स्वामी दयानंद व वैदिक शास्त्रों पर niyog विषय को लेकर आक्षेप करते हैं। ऐसे लोगों का दोष केवल इतना ही है कि niyog के विषय में उन्हें कुछ भी ज्ञान नहीं है। इस विषय में अधूरी जानकारी होने के कारण वे वैदिक शास्त्रों के मूल उद्देश्य को समझ नहीं पाते और व्यर्थ वितंडता करते हैं। तो जो लोग मुझे कमेंट में भरसक गालियां दे रहे थे, मैंने उनके लिए ही यह वीडियो बनाया है, सिर्फ उनको यह समझाने के लिए कि niyog प्रथा कोई गलत प्रथा नहीं है। यह सिर्फ हम लोगों को समझ में आनी चाहिए इस प्रथा के क्या नियम हैं और इसको किस प्रकार किया जाए। जब तक हम इसको नहीं समझ पाते हैं तब तक हम सामने वाले व्यक्ति को गलत ही मानते रहेंगे। और हाँ, उन लोगों से जिन्होंने अपनी सीमाएं लागी हैं, मैं उनसे प्रार्थना करता हूं कि यदि आप वीडियो देखना चाहते हैं तो देखिए, नहीं देखना चाहते हैं तो मत देखिए। आपको कोई फोर्स नहीं कर रहा है कि आप इस वीडियो को देखें। और आप लोग जो इस प्रकार की अभद्र भाषा का प्रयोग कर रहे हैं वह किसी भी प्रकार से मानवीय नहीं है। ऐसा नहीं है कि आपने मुझे कहा इसलिए मैं बोल रहा हूं, बल्कि प्रत्येक मनुष्य का यह धर्म है कि उसे अपनी भाषा को संयमता से प्रदर्शित करना चाहिए। किस प्रकार की भाषा का वह उपयोग कर रहा है उसको इसके बारे में समझ लेना चाहिए, तभी अपने शब्दों को किसी के कमेंट बॉक्स में उतारना चाहिए। आशा करता हूं आप इस वीडियो को समझ चुके होंगे। आज की वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं किसी और वीडियो में किसी और नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।